हेलो दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त satishbhalerao. आप देख रहे हैं megafoto studio photography YouTube channel. अभी इस वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करूंगा कि image quality की शार्पनेस क्वालिटी कैसे बढ़ानी है, इमेज की शार्पनेस क्वालिटी कैसे बढ़ानी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मोस्टली यूट्यूब चैनल पे बहुत ज़्यादा कमेंट आते हैं कि इमेज की शार्पनेस कैसे बढ़ाई जाती है, हमारा कैमरा तो इतना शार्प क्वालिटी नहीं देता है, कभी इमेज हमें ब्लर दिखती है, कभी स्मूथी दिखती है, मेरा कैमरा शार्प नहीं क्वालिटी देता है, तो इसका क्या रीज़न है, क्या क्या टेक्निक से हम उसकी क्वालिटी बढ़ा सकते हैं। आपका जब फोटो निकालते हैं तो हमारे इमेज में फ़ोटो क्लिक करते वक्त एकदम शार्प फोकस होना चाहिए। शार्प फोकस कहीं पर होना चाहिए, हमारे आँखों पर। जब भी हम इमेज देखते हैं कोई भी, तो इमेज हमारी शार्प कहाँ पर ज़्यादा फोकस होता है देखते समय, आँखों पर। तो आँख ज़्यादा अगर आपकी शार्प दिखती है तो इमेजेस शार्प नज़र आती है। तो ये हो गया, फोकस आप शार्प करो। सबसे पहले कैमरा हमारा ज़्यादा मेगापिक्सल का है उतनी ही हमें ज़्यादा शार्प क्वालिटी मिलेगी। जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग क्वालिटी का कैमरा है उतनी ज़्यादा शार्प क्वालिटी मिलेगी। और भी लेंस भी हमारी ज़्यादा हाई फोकस वाली चाहिए, मतलब हाई क्वालिटी की चाहिए, ऐसी रेड रिंग वाली, ठीक है। तो यही हमें ज़्यादा फास्ट फोकस करके देती है और ये शार्प क्वालिटी देती है। ना ही ये STM lens या IS lens ये शार्प क्वालिटी नहीं देती है। इसका रीज़न क्या है कि ये फास्ट फोकस नहीं करते हैं, इसका जो ग्लास क्वालिटी है ये भी थोड़ी सी कम होती है। जितनी ज़्यादा आप बेस्ट क्वालिटी की लेंस लोगे उतनी हमें शार्प क्वालिटी मिलती है। सबसे पहले कैमरा हो गया हमारा स्ट्रॉन्ग, दूसरा हो गया लेंस हो गई हमारे स्ट्रॉन्ग, ठीक है। और तीसरा रीज़न आ गया, इससे भी हमारी क्वालिटी कम होती है, तो आप फोटो बराबर से नहीं निकल रहे, तो फोटो आई डिटेक्ट पे फोकस करो, image quality एकदम बिल्कुल शार्प आएगी। और दूसरा रीज़न है कि रॉ इमेजेस निकालो, तो रॉ इमेजेस में हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, जितना चाहे उतनी हमें शार्प क्वालिटी मिल जाती है। JPG images में हमें भले हमने कुछ भी सेटिंग कैमरे के अंदर से हमारी बिगड़ गई होगी, या बहुत सी बिगनर लोग होते हैं कि उनको कैमरे की सेटिंग भी ज़्यादा ठीक नहीं लगाने आती है, तो गलती कर जाती है, तो रॉ इमेजेस निकल, तो रॉ इमेजेस में निकाला तो सारी पोस्ट प्रोसेसिंग करते समय हमारी image quality बिल्कुल शार्प बन जाती है। वैसे भी नॉर्मली जो हम स्टैंडर्ड पे फ़ोटो निकालते हैं, भले इसका शार्पनेस हमारा जीरो हो, कॉन्ट्रास्ट जीरो हो, सैचुरेशन जीरो हो, कुछ भी आगे पीछे आपने चेंज किया हो कैमरे के अंदर से, तो अगर आपकी image quality रॉ पर है, निकॉन कैमरे के अंदर जो निफ फाइल होती है वो, और canon कैमरे के अंदर CR2 file होती है वो आपने सिलेक्ट किया हो, तो उसकी image quality की शार्पनेस बहुत ज़्यादा बन जाती है, कुछ भी चेंज हो जाता है। तो वही टेक्निक मैं कैमरे के अंदर से सबसे पहले बताता हूँ। कैमरा क्या कर लेता है, JPG file करते समय जो भी हम रॉ इमेजेस को क्या होता है, रॉ इमेजेस मतलब कि बिल्कुल हाई क्वालिटी की इमेजेस होती है, उसमें कुछ भी प्रोसेसिंग किया नहीं रहता है, शार्पनेस नहीं किया रहता है, सैचुरेशन नहीं होता है, कॉन्ट्रास्ट नहीं होता है, ठीक है, ये प्रोसेसिंग नहीं होती है, तो image quality बहुत ज़्यादा होती है उसकी। और JPG images क्या होती है, उसको सारे प्रोसेसिंग कैमरे के सॉफ्टवेयर के अंदर से ही होके हमें एकदम उसका जो रॉ मटेरियल है वो बाजू में निकाल के हमें सिर्फ सॉफ्ट इमेज दिखाई देती है, वो होती है JPG images. तो JPG images में उतनी ज़्यादा क्वालिटी नहीं होती। अगर आपका एक बेसिक कैमरा है कोई भी और आपको लग रहा है image quality कम है, तो कैमरे के अंदर से भी बढ़ाने की मैं आपको टेक्निक बताता हूँ। तो अभी स्क्रीन पे मैं आपको ये कैमरे के अंदर से स्टैंडर्ड जो पिक्चर स्टाइल होती है, पोर्ट्रेट पिक्चर स्टाइल होती है, न्यूट्रल पिक्चर स्टाइल होती है, इसका शार्पनेस आपको मैं स्क्रीन पे दिखाता हूँ कैसे बढ़ाना है। निकॉन कैमरा हो उसको भी सेम करना है, पिक्चर स्टाइल से जाके आपको शार्पनेस बढ़ाना है। मैं फिलहाल आपको canon कैमरे के दिखाता हूँ। तो पिक्चर स्टाइल पे जाना है, यहाँ पर मैं क्यू बटन प्रेस करता हूँ और ये जो पिक्चर स्टाइल है, हमारी जो पिक्चर स्टाइल होती है, पहले auto, standard, portrait, landscape, fine detail, neutral, ये सबका मेरे वीडियो की सेटिंग है, मैं काफ़ी चेंजेस करता रहता हूँ। और यहाँ पर स्टैंडर्ड रखना है फ़ोटो के लिए, और स्टैंडर्ड से ही इंफॉर्मेशन बटन प्रेस किया तो यहाँ पर ये अंदर की सेटिंग निकल के आ गई। तो यहाँ पर शार्पनेस है, टारगेट ये रखना है हमारा बाय डिफ़ॉल्ट होता है 3 पर, तो आप इसकी शार्पनेस क्वालिटी 7 तक लेकर जा सकते हैं, ठीक है। तो 1 या 2 ज़्यादा कर लो, नहीं तो बहुत ज़्यादा हार्ड बन जाती है। और फाइनस की जो सेटिंग है ये बाय डिफ़ॉल्ट 5 पे होती है, इससे भी शार्पनेस बढ़ जाएगा अगर ये आप ज़्यादा 5 पर करोगे तो। और ये जो ट्रू होल्ड है ये आप कम करो, इससे शार्पनेस ज़्यादा बढ़ेगी। इसको कम करना पड़ता है तो ज़्यादा शार्प इमेज बन जाएगी। अगर ये दोनों एकदम साथ साथ है, सामने सामने 5 या 4, 4 4 या 5 5, तो इससे शार्पनेस जो बाय डिफ़ॉल्ट है वही रहेगा, राइट। ये मैंने ऑब्जर्व किया है डिजिटल फोटो प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर के अंदर से भी सेम यही इमेजेस रॉ फाइल एक्सपोर्ट करता हूँ तभी उसमें भी पता चल जाती है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। और बाकी सेम है, सभी पिक्चर स्टाइल को आप ऐसे ही शार्पनेस बढ़ाते जाओ। पोर्ट्रेट का भी बढ़ाना है तो पोर्ट्रेट को भी मैं इंफॉर्मेशन बटन दबाता हूँ। पोर्ट्रेट के बाय डिफ़ॉल्ट तो 2 पर होता है, तो आप यहाँ से भी शार्पनेस बढ़ा सकते हैं। फाइननेस को भी 5 तक, और यहाँ पर ट्रूट ये करना है कम 1 पे, और कॉन्ट्रास्ट बाय डिफ़ॉल्ट 0, इसको भी सैचुरेशन को भी 0। तो ये बन गई हमारी एकदम शार्प क्वालिटी इमेजेस।
ठीक है। तो picture style standard पे रखना है और आप यहाँ पर देख सकते हैं शार्पनेस एकदम 5 है, उसका फाइन्स भी 5 है और ट्रू अल्ट भी 2 है। तो सेम इसी तरीके से हमारी निकॉन या canon कैमरे की सेटिंग करनी है। canon कैमरे के अंदर से भी आप पिक्चर स्टाइल को शार्पनेस बढ़ा सकते हैं, उसके बाय डिफ़ॉल्ट 3 पे होगी स्टैंडर्ड से, तो आप उसको 5, 6, 7 पर ऐसे ही लेकर जा सकते हैं। सोनी कैमरा हो, पैनासोनिक हो, सेम इसी तरीके से कैमरे के अंदर से शार्पनेस बढ़ेगी। बाकी रीज़न तो हमारे हाथों पर है, आप कितने स्टिल इमेज निकल रहे हो, कितना फास्ट फोकस कर रहे हो, मतलब कि हमारी लेंस कितनी फास्ट फोकस कर रही है और कितना शार्प फोकस कर रही है। लाइटिंग कंडीशन अगर आपकी अच्छी है तो इमेजेस ज़्यादा शार्प बनेगी। लेंस क्वालिटी, लेंस आपकी ज़्यादा शार्प है, लेंस ज़्यादा फास्ट फोकस वाली है या ठीक है, फिक्स लेंस ज़्यादा शार्प क्वालिटी दे देते हैं उससे, तो बाकी जितनी कैमरे से आएगी उतनी ही शार्प क्वालिटी आएगी। और भी ज़्यादा शार्पनेस करना है आपको और भी ज़्यादा, तो आप बाकी फोटोशॉप से या लाइटरूम से, रॉ इमेजेस से बढ़ा सकते हैं। तो आप सारी टेक्निक समझ चुके होंगे कि इमेज की शार्पनेस कैसे बढ़ाई जाती है canon कैमरे के अंदर से, निकॉन कैमरे के अंदर से। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आ गया होगा। तो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना। ऐसे ही इंटरेस्टेड वीडियो देखने के लिए बाजू का बेल आइकन भी बटन दबाना। और thank you for watching video. फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।